गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। कल वीडियो नहीं आ पाई थी, नेटवर्क इशू था बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो सॉरी उसके लिए। सीडीपी की वीडियो देते हैं हम लोग आपको डेली सेवन पी एम पर, और सेवन ए एम पर किसकी आती है, हिंदी की, तो देखा करो उसे भी। डीपली एक्सप्लेन करते हैं हर चीज़ को, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस बताते हैं, और बस देखते जाओ इस सीरीज़ को। ये मिक्स सीरीज़ है, बहुत अच्छा करोगे, ये मेरा वादा है। सुलेखा जब तक बच्चों के साथ क्या करती रहती है, बात करती रहती है, क्या करना चाहती है, वो समय नष्ट कर रही है। देखो अगर कोई टीचर कोई काम कर रहा है ना, तो कभी भी उसे नेगेटिव मत लेना। वो नेग-, वो हर कैरिकुलम को फॉलो कर रहा होगा, यानी कोई ना कोई उसमें विधियाँ यूज कर रहा होगा, ठीक है। तो बात छाल बना रही है, ऐसा भी कोई ज़रूरी नहीं है। सदैव बच्चों की परीक्षा ले रही, परीक्षा की कहाँ बात आ गई इसमें। तो वो क्या कर रही, बच्चों को भाषा अर्जित करने के परिवेश दे रही है। क्या दे रही है, भाषा अर्जित करने के परिवेश दे रही है। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट, जो भाषा के कौशल होते हैं चार होते हैं। अब मैंने कैसे याद किया, सब पढ़ें लिखें, ठीक है। साथ से क्या होता है, सुनना। देखो इंग्लिश में याद करो, एल एस आर डब्ल्यू, सब पढ़ें लिखें। साथ से होता है सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ठीक है। इस तरीके से याद रखना, सब पढ़ें लिखें। तो ये क्या होते हैं चारों कौशल, ये सब ना अंत संबंधित होते हैं, एक दूसरे से मिले होते हैं। ऐसा नहीं होता कि आप अगर बोलना सीख जाओगे, ऐसा नहीं होता, जब तक आप नहीं सुनोगे ना तब तक आप बोलना नहीं सीख सकते, आपको सुनना ही पड़ेगा। तो ये सारे क्या होते हैं, अंत संबंधित होते हैं। मतलब जब तक आप ना एल एस आर ये तीन को फॉलो नहीं करोगे ना तब तक आप राइटिंग करना स्टार्ट नहीं कर सकते। ऐसा नहीं कि आप बच्चे को डायरेक्ट राइटिंग नहीं सिखा सकते, पहले आपको ये सब कराना पड़ेगा, इन प्रक्रिया से गुजारना पड़ेगा। तो ये सब अंत संबंधित होते हैं। नेक्स्ट, भाषा की पाठ्यपुस्तक ऐसी हो जिसमें क्या हो, कहानियाँ हों, कविताएँ हों और अभ्यास हों, या जीवन और भाषा के विविध रंग हों। देखो इस विविध में पता है, विविध ऐसा शब्द है ना, इसमें ये भी आ गया, ये भी आ गया, ये भी आ गया, सब आ गए इसमें। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट, भाषा के आकलन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या हो सकता है, भाषा की पाठ्यपुस्तक के अभ्यास, अभ्यास पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। निबंध पत्र, देखो सबसे बेस्ट मुझे खुद ही दिख गया। विभिन्न परिस्थितियां कभी दिख जाए ना आपको, या विभिन्न स्थितियां, या कभी आपको दिख जाए कि स्वयं के परिवेश से जोड़कर, स्वयं के परिवेश से जोड़कर, तो इसे हमेशा सही मानना, ये ऐसे शब्द हैं, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, सी। व्याकरण पर कभी भी हम जोर देते नहीं, तो ये तुरंत काट दो आप। नेक्स्ट, देखो भाषा के आधारभूत कौशल, भाषा के आधारभूत कौशल मैंने क्या बताया था, सब पढ़ें लिखें, सुनना बोलना पढ़ना लिखना, ठीक है। तो अब आप क्वेश्चन नंबर बाईस का जवाब आप दोगे। अब देखो शुरुआत में बोलना तो आता नहीं, अब इन तीन में से आपको देना है, ठीक है। शिक्षण एक ऐसी कैसी प्रक्रिया है, शिक्षण कैसी प्रक्रिया है, रुको, अच्छा ऐसे देखो, शिक्षण कैसी प्रक्रिया है, उद्देश्यपूर्ण होता है। हर शिक्षण का क्या होना चाहिए, उद्देश्य होना चाहिए। बहुत सारे लोग व्यवहारिक सोच सकते हैं, मगर सोचना मत, मुझे भी लग रहा था जब मैंने क्वेश्चन नहीं किया था, मगर आंसर इसका उद्देश्यपूर्ण ही बताया, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, सी डी हो जाएगा इसका आंसर ये। अब देखो ये पूर्ण में जो ऊपर आ रहा है ना, ये इसे रेफ वाला रा कहते हैं, रेफ वाला रा, और ये आधा होता है, ठीक है। नेक्स्ट, बोलना कौशल में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है? अलंकारिक भाषा नहीं जोड़ देते। वैसे भी मैं आपको एक से लेकर पाँच तक का सॉल्व करा रहा हूँ, वन टू फाइव वाला, मतलब प्राइमरी लेवल का सी टेट का क्वेश्चन, तो उसमें बच्चों को तो कभी भी अलंकारिक पे जोर देंगे ही नहीं, ठीक है। शुद्ध उच्चारण ठीक है, सोच सकते हैं, मगर संदर्भ व स्थिति के अनुसार अपनी बात कह देना। सबसे पहले अगर बोलना सिखा रहे हो ना, तो बोलने की जो प्राइमरी नीड होती है वो ये है कि अगर कहीं वो फंस जाए, कहीं किसी स्थिति में हो, तो उसके अनुसार अपनी बात तो कह सके कम से कम। जैसे बच्चा है, मेले में खो गया, और अगर हमने उसे बोलने का कौशल डेवलप नहीं किया तो कैसे कह पाएगा कि मैं खो गया हूँ, मेरे मम्मी पापा ये हैं। तो संदर्भ और स्थिति कैसी है उसके अनुसार अपनी बात कह सके, यही बोलने कौशल का महत्वपूर्ण गुण है। तो आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट, शिशु के लेखन की प्रक्रिया कहाँ से शुरुआत होती है? शिशु क्या, कोई भी बच्चा हो, शिशु में तो सभी आ जाते हैं वैसे भी। शिशु क्या है, जिसमें लड़का या लड़की दोनों आ जाएं, ठीक है। तो जब भी लेखन की प्रक्रिया शुरू होती है ना, तो लेखन की प्रक्रिया देखो ऐसे खींच दी लाइन, ऐसे खींच दी, और ऐसे खींच देगा, और फिर वो ऐसे बनाने को ऐसे हो जाएगी लाइन, ठीक है। मतलब टेढ़ी मेढ़ी लाइनें होती हैं शुरुआत में उसकी, फिर ठीक है, फिर वो सीधी लाइन आएगी, ऐसे ऐसे सीखना चालू करे। पहले वो सबसे पहले तो ऐसे ऐसे करने चालू कर देता है, ठीक है, ये ऐसे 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 उल्टा सीधा बस, तो यही टेढ़ी मेढ़ी लाइनें होती हैं पहले, ठीक है। आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट, उपचारात्मक शिक्षण की प्रक्रिया कब तक चलती रहती है? पहले तो ये पता होना चाहिए उपचारात्मक क्या होता है। उपचार से पहले होता है निदान, और ये दोनों किसके अंग हैं? ये दोनों हैं आपके फॉर्मेटिव असेसमेंट के। फॉर्मेटिव असेसमेंट फोर्टी परसेंट होता है, मतलब जो साल भर चलता रहता है ना, उसके अंग हैं ये दोनों। निदान मतलब पहले पहचान करते हैं, फिर जो पहचान करके कमी होती है उसका उपचार करते हैं। तो ये कब तक चलनी चाहिए? जब तक अध्यापक चाहे, विद्यालय में समय हो, ये चलनी चाहिए जब तक छात्रों का पिछड़ापन दूर ना हो जाए। मतलब देखो, पहले हमने निदान किया, बच्चे की पहचान कर ली कि क्या दिक्कत आ रही है, फिर उसके बाद जैसे कि मैं आपको क्वेश्चन देता हूँ, मैंने ऊपर क्वेश्चन दिया सब पढ़े लिखे वाला, ठीक है, तो अब मुझे पता पड़ेगा कि कौन-कौन बच्चा कमज़ोर है या कौन-कौन बच्चा सीखने में दिक्कत ले रहा है, तो फिर मैं क्या करूँगा, उसका उपचार करूँगा। कैसे, कब तक करूँगा? जब तक कि आपका पिछड़ापन दूर ना हो जाए। एक बार में समझोगे, दो चार दस, जब तक नहीं समझोगे तब तक समझाता ही रहूँगा। एक सही टीचर का पता है दो उसमें गुण जरूर होना चाहिए। एक तो होता है दृढ़ शक्ति कि बस सिखाना है हर हाल में, ठीक है, और एक होता है पेशेंस रख सके कि मतलब ऐसा नहीं कि एकदम परेशान हो जाए कि अरे सीख ही नहीं रहा, इस तरीके का नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट, भाषा शून्य में विकसित नहीं होता, भाषा शून्य में विकसित नहीं होती, इसका शैक्षिक निहितार्थ क्या है कि भाषा सीखने के लिए क्या चाहिए होता है? सामाजिक अंतःक्रिया। और इस पर कौन जोर देते हैं? वाइगोत्स्की, ठीक है। और वाइगोत्स्की ने क्या दिया था? रेसिप्रोकल टीचिंग, ठीक है, क्वेश्चनिंग, क्लेरिफाइंग, प्रेडिक्टिंग, समराइजिंग, ये चार इनके टर्म भी थे, ठीक है, वाइगोत्स्की के। और वाइगोत्स्की ने क्या कहा है? पहले लर्निंग होती है, फिर डेवलपमेंट होता है, पहले लैंग्वेज आती है, फिर थॉट आता है। और यही दोनों चीज़ पियाजे ने उल्टी बता दी है कि पहले डेवलपमेंट होगा, फिर लर्निंग होगी, थॉट आएगा, फिर लैंग्वेज आएगी। समझ में थोड़ा सा हो सकता है ना आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछना, स्पेशली बता दूंगा आपको, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? सामाजिक अंतःक्रिया से होती है, ठीक। नेक्स्ट, तो देखो प्रतिभाशाली बच्चे कैसे होते हैं। देखो ये क्या होता है, अपसारी और अभिसारी, ये दोनों किसने बताए? गिलफोर्ड ने बताए। किसने बताए? गिलफोर्ड ने, ठीक है। और ये किसके अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं आपके संक्रिया के अंतर्गत, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी। अपसारी क्या होता है? Out of the box thinking, out of the box, एक चीज़ के बहुत सारे सोल्यूशन सोच सकना एक प्रॉब्लम के, उसे कहते हैं अपसारी। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी। डी ट्रिपल, देख रहे हो, डी ट्रिपल एस बी में अभी आया है, सी टेट में भी आया, कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें से कौन सा बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है? बुद्धिमान बच्चे का भैया कौन सा लक्षण नहीं है? देखो बुद्धिमान हो, कमज़ोर हो, ठीक है, चाहे कैसा भी बच्चा हो, कभी भी जल्दी रटने की क्षमता, कभी भी जो रटना होता है ना, वो किसी का भी लक्षण नहीं हो सकता। चाहे आदमी, औरत, कुछ भी। इस बुद्धिमान बच्चे की जगह पता है वो चाहे कमज़ोर बच्चा डाल दे, लड़का डाल दे, लड़की डाल दे, टीचर डाल दे, <laughs> कुछ भी डाल दे, दुनिया की कोई चीज़, रटना कोई भी क्षमता नहीं है किसी की। देखो प्रभावपूर्ण और उचित तरीके से संप्रेषण, मतलब समझ रहे हो, कम्युनिकेशन, एक दूसरे से बातचीत करना, ये होता है। अमूर्त रूप में सोचता है वो बुद्धिमान बच्चा ना, तो सोचेगा जरूर। और अमूर्त चीज़ों पे कहाँ जोर देते हैं? अमूर्त क्या है अपना? गणित। ये पूछते हैं गणित की प्रकृति कैसी है? अमूर्त। वह जो परिवेश से को समायोजित कर सकता है, सही बात है, बुद्धिमान बच्चा कर लेता है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट, नेक्स्ट है प्रतिभाशाली बच्चों के संवर्धन का अर्थ क्या है? आकलन की प्रक्रिया में संवर्धन करना हो सकता है, शैक्षिक गतिविधि को संपादन करने में संवर्धन ये भी हो सकता है, शैक्षिक गतिविधियों के संपादन, ये से छोड़ दो अभी। ऐसे विद्यार्थियों को वर्तमान स्तर ग्रेड को छोड़कर अपने उच्च, देखो यही होगा, ऐसे समझो प्रतिभाशाली बच्चा समझो जो बहुत ही हाई टैलेंटेड है, जिसके हर बार 99% आ रहे हैं, बहुत ही क्लास से में सबसे ही अलग है, अभी थर्ड क्लास में है वो और फोर्थ क्लास की चीज़ों को सॉल्व कर रहा है, तो ऐसे बच्चों को हम संवर्धन कर देते हैं। मतलब देखा है ना आपने, हम लोगों के टाइम पे ऐसे बच्चों को क्लास छुड़वा देते थे कि अब भैया ये थर्ड के बाद सीधे फिफ्थ में जाएगा, फोर्थ का भी इसे ऑलरेडी आता है, ठीक है। तो उसे क्या करते हैं, ग्रेड को छोड़कर उच्च ग्रेड में प्रोन्नत कर देते हैं उसे, डी हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका समस्या का अर्थ को जानने की योग्यता। किसकी योग्यता? समस्या के अर्थ को। वातावरण के दोष, कमियों और रिक्तियों के प्रति सजगता, ये सब किसमें होती है? समस्या का अर्थ कौन निकाल सकता है? ये निकाल सकता है सृजनशील बालक। कौन सा बच्चा? सृजनशील बच्चा। कैसे निकाल सकता है? अब देखो सृजनशील क्या होगा, कुछ नया बनाएगा, ठीक है, और बनाएगा कब? अगर कोई प्रॉब्लम आएगी या कोई कमी होगी या दोष होगा तो उससे रिलेटेड वो बहुत सारे सॉल्यूशन लेके आएगा। तो सृजनशील बच्चा जो होता है ना, वो नवाचारी होता है, इसे याद रख लेना। जो जानने की योग्यता रखता है, साथ ही वातावरण के दोष, कमी और रिक्तियों के प्रति सजग भी होता है। तो सृजनशील बच्चा कैसा होता है? नवाचारी और इन सब चीज़ों के प्रति सजग। नेक्स्ट, देखो कक्षा में पलायन, पलायन समझ रहे हो, भाग जाना, क्लास छोड़ के भाग जाना, स्कूल बंक कर देना, ऐसे बच्चों के लिए आपका व्यवहार कैसा होना चाहिए? दमनात्मक मतलब हिटलर वाला, दो डंडे सूट के तो ऐसा तो कुछ हो नहीं सकता। तो प्रशंसात्मक, अरे भैया भागो भागो, तुम भागो बेटा, तुम्हें ना पढ़ना भाग जाओ, ऐसा तो कहेंगे नहीं। सहानुभूतिपूर्ण, अरे यार इसको अभी भूख लग रही है तो इसे थोड़े छोले भटूरे खाने को भेज दो, ऐसा भी नहीं है। तो इसका होना चाहिए निदानात्मक। निदान का मतलब हमेशा याद रखना पहचान। निदान को इंग्लिश में कहते हैं डायग्नोस। ये पहचान करो कि भाग क्यों रहा है, ऐसा तो नहीं कहीं आप पे पढ़ाना आ नहीं रहा और वो बोर हो रहा है तो वो क्या करेगा, भागेगा ही। आपकी प्रक्रिया पढ़ाने की इतनी रोचक होनी चाहिए, इतनी सहजपूर्ण होनी चाहिए, इतनी स्वाभाविक होनी चाहिए कि बच्चा बिल्कुल मंत्रमुग्ध हो जाए। ये पता है, बहुत सारे टीचर ऐसे ही पढ़ा देते हैं। पढ़ाना ना एक तरीके से साधना है, मगर ठीक है। अब आंसर क्या हो जाएगा 28 का डी। बहुत सारे लोगों का सी टेट तक क्लियर नहीं और वो पढ़ा रहे हैं स्कूल में, तो क्या पढ़ाएंगे वो? साइकोलॉजी उन्होंने आज तक पढ़ी नहीं, सीडीपी उन्होंने पढ़ी नहीं, बच्चे को उन्होंने जाना नहीं, वो पढ़ा देगा कोई टीचर? वो केवल क्या करेगा, डंडा बजाएगा और कुछ नहीं कर पाएगा। सॉरी अगर मेरी बातें आपको ना माइंड कर गई हो तो। एक अध्यापक की दृष्टि से सबसे सर्वोत्तम क्या है? कुछ बच्चे सीख सकते हैं, अधिकतम बच्चे सीख सकते हैं, बहुत कम बच्चे सीख सकते हैं। देखो मैंने क्या कहा था, टीचर हमेशा ये मान के चलना चाहिए हर बच्चा सीख सकता है। देखो सीख सकता है ये बात है, ऐसा हो सकता है कि एक बच्चा एक बार में सीख जाए, एक बच्चा दो, दो बार में सीख जाए, एक बच्चा चार बार में सीख जाए, मगर ऐसा नहीं है कि ये बच्चा सीख नहीं सकता, सीख ये भी सकता है। और अगर तुमने ठान लिया ना, मैंने तो ये मानता हूँ, अगर तुमने सोच लिया ना करना है, तो जब एक बूंद पानी की पत्थर में छेद कर सकती है तो यार तुम तो हाथ हैं, पैर हैं, सब कुछ, दिमाग है इतना बड़ा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका ए। तो हर बच्चा सीख सकता है। नेक्स्ट, जैसे बच्चे ने कोई जिज्ञासा करी, बच्चे ने कोई क्वेश्चन पूछ लिया, ऐसे समझो कि अभी एकदम बारिश होने लगी और बच्चे ने कहा सर ये बिजली कहाँ से आ रही है, बिजली कड़क रही है और ये आवाज़ इतनी क्यों हो रही है? तो बच्चे ने तो जिज्ञासा करी, आपने कहा अच्छा तो ये बता दूँ मैं, चुपचाप बैठ जा क्लास में, फालतू की बात तो करे मत, ऐसे कह देते हैं टीचर, ठीक है। तो हमें अगर उसने कोई जिज्ञासा करी ना, तो जब फुर्सत हो तब नहीं, जब कुछ समय के पश्चात नहीं, तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा की, अभी उसने क्वेश्चन पूछा, अभी तुरंत उसे जवाब दो, जिससे कि उसके अंदर ना एक मोटिवेशन आए क्वेश्चन करने का। और एक क्वेश्चन करने की आदत ना बहुत ही अच्छी है, इससे ना क्रिएटिव थिंकिंग डेवलप होती है, ठीक है। और आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी। नेक्स्ट, अच्छा देखो ये मैंने वन लाइनर ले लिए हैं कुछ, ठीक है, देख लेना। और सीखने का क्षेत्र कैसा होता है? अनुभविक, मतलब अनुभव द्वारा हम सीखते हैं। बच्चे के सीखने और सुनने के लिए अधिगम योग्य वातावरण के लिए उपयुक्त क्या है कि बच्चे को ये छूट देना कि क्या सीखना है और कैसे सीखना है। ये क्वेश्चन आया हुआ है, इसे नोट कर लेना स्टार लगा के, कई बार देखा है मैंने। देखो सीखने के प्राथमिक मूलभूत नियम क्या है? तत्परता। अब देखो ये सीखने के मूलभूत नियम किसने दिए? थॉर्नडाइक ने, ठीक है। इनकी किताब कौन सी थी? Animal intelligence. सीखने के मूलभूत नियम कब दिए इन्होंने? अट्ठारह सौ अट्ठानवे में, ठीक है, इसे याद रख लें, ये पूछा गया अठारह सौ अट्ठानवे, ठीक है। और मूलभूत नियम कितने दिए? तीन, तत्परता, अभ्यास, प्रभाव। और तत्परता के नियम को क्या कहते हैं? रुचि का नियम, ठीक है, इतना याद रख लेना। व्यवहार में होने वाला स्थायी परिवर्तन को क्या कहते हैं? सीखना, जो अभ्यास के कारण होता है। नेक्स्ट, कक्षा कक्ष में गतिविधि इस प्रकार हो कि बच्चे के क्या हो सके? चरित्र निर्माण। और बच्चे का चरित्र निर्माण करने के लिए टीचर को क्या करना चाहिए? आदर्श रूप में प्रस्तुत होना चाहिए। नेक्स्ट, शिक्षार्थियों से अपेक्षा करना कि वो ज्ञान को उसी तरीके से ग्रहण करें जैसे, ऐसे समझ लो जब हम छोटे थे, मतलब एट्थ नाइन्थ में, तो टीचर क्या कहता था, जैसे टीचर ने कोई क्वेश्चन लिखाया, क्वेश्चन का आंसर, तो हम अपनी तरफ से बना के ले आए, तो वो क्या जैसे लिखा है ना वैसे ही एक एक शब्द रट लियो और अपना कुछ भी दिमाग लगा मत देना। तो ज्यों का त्यों उत्पादित नहीं करते बच्चे, बच्चे क्या करते हैं, खुद का दिमाग लगाते हैं। जैसे मैंने कहा कि वर्णों के मेल को संधि कहते हैं, ठीक है, तो आप ये भी कह सकते हो कि प्रथम वर्ण का प्रथम जो है उसका आखिरी वाला और दूसरे वाले का पहला वाला, उन दोनों को मिलके जो बनता है वो भी संधि। बहुत सारे तरीके से एक एक परिभाषाओं को हम बोल सकते हैं, ठीक है। ऐसे समझो, इंग्लिश में बोलते हैं ना, विषय वस्तु स्थान के नाम को नाउन कहते हैं या संज्ञा कहते हैं, तो ऐसे ही बोल सकते हो कि जिस भी चीज़ को हम नाम दे सकते हैं वो सब संज्ञा है, तो ऐसे भी बोला जा सकता है। तो ये सब ना हम ज्यों का त्यों उत्पादित नहीं करते, खुद के दिमाग लगाते हैं, खुद के आइडिया लाते हैं, खुद की क्रिएटिविटी लाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट, सीखी हुई बात को स्मरण करने या पुनः असफलता, मतलब आपको मैंने कोई चीज़ सिखाई, जैसे थॉर्नडाइक के नियम बता दिए, मेन जो मुख्य नियम है तत्परता, अभ्यास, प्रभाव, तीन होते हैं। आप इसको ना दोबारा से पेपर में नहीं याद आ रहा है तो उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं विस्मृति, मतलब भूल जाना। और भूल कब जाते हैं, ये आता है थॉर्नडाइक के दूसरे नियम में, अभ्यास वाले में, उसे क्या कहते हैं, अभ्यास का है उपयोग या अनुपयोग। जिसे आप उपयोग करते रहते हो वो आपकी स्मृति में रहता है, जिसे आप उपयोग नहीं करते आपकी विस्मृति में हो जाता है। तो आंसर हो जाए, आंसर क्या हो जाएगा, आंसर है इसका विस्मृति। प्लीज़ शेयर कर देना, अच्छी लगी हो वीडियो तो। देखो आप लोग शेयर करते हो थोड़ा मोटिवेशन आता है, मोटिवेशन आता है तो वीडियो बनाने का मन करता है। तो देखो आप इस तरीके से अच्छे से एक्सप्लेन करवाना चाहते हो तो प्लीज़ शेयर करना, सपोर्ट करना, बाकी अपना अपने को ध्यान रखना। जो क्वेश्चन पूछा था उसका जवाब जरूर दे देना, जिससे कि पता चल सके कि डायग्नोस हो सके और उसके बाद उपचार हो सके आपका, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।